नमस्कार साथियों, डॉक्टर उमंखन्ना होमियोपेथि क्लिनिक केस प्रोग्राम में एक बार फिर आपका स्वागत है साथियों, आज हम बात करेंगे गिया बरे सिंड्रोम की यहां एक रेर बिमारी होती है जिसमें कि आपका इम्यून सिस्टम आपकी नर्स पे हमला करके आपको पैरलिसिस तक की सिती में ले जाता है इसका सबसे पहला सिंड्रम होता है जब आपको इस्टिमिटीज में वीकनेस आ जाती है गिया बरे सिंड्रोम की साथियों खास बात यह होती है कि यहां पैर से शुरू होता है फुर्स से शुरू होता है यानि लोर इस्टिमिटीज से शुरू होता है और फिर यहां धीरे अपर इस्टिमिटीज पे पहुंच जाता है और आपको वीक कर देता है साथियों हम आपको बताएंगे गिया बरे सिंड्रोम जो की एक रियर बिमारी है और ठीक ना होने वाली बिमारी है उसमें आपको आराम देने और ठीक करने की दस कारगर होमियोपेथिक दमाएं सबसे पहले साथियों यहां जान लेते हैं कि ग्यावरे सिंड्रोम होता क्या है ग्यावरे सिंड्रोम साथियों जैसा कि अभी हमने बताया यहां आपके नर्फ की बिमारी होती है जिसमें कि आपका autoimmune system जो आपके body के basically immunity के लिए होता है आपको प्राहने के लिए होता है कभी-कभी यहाँ आपके नर्स पर attack कर देता है और नर्स पर हमला करके आपको weak बना देता है इस syndrome की शुरुवात ग्यावरे syndrome में बिमारी है इसकी शुरुवात आपके lower extremities से होती है और यहाँ उपर की तरह बढ़ता है इसका सबसे पहला symptom साथियों आपकी नर्स में tingling और चुबन होता है और आपकी lower extremities में weakness होने लगती है यहाँ कियावरे syndrome है अब जान लेते हैं साथियों इसके symptoms के बारे में कि कैसे आपको अंदाजा लगे कि यह आपको हो सकता है या हो रहा है या आपको doctor से मिलने की जरुवत है साथियों इसका जैसा कि मैंने बताया इसका सबसे पहला और important symptom होता है यहाँ जब आपके पैर में tingling और needle like चुबन होने लगे तो यहाँ आप समझ दीजे कि कहीं कुछ गरबढ़ है हमें doctor से मिलना चाहिए इसका दूसरा symptom होता है साथियों कि आपकी extremities में बहुत weakness आ जाती है जो कि उपर की तरफ progressive होती है इसकी तीसरी बात होती है कि आपका जो चलने का posture है वो weakness के कारण इत्ता खराब हो जाता है कि आपको अटपटा लगता है और आप जरा सा ही काम करके बहुत अपने को weak महसूस करने लगते हैं अपने को कमजोर महसूस करने लगते हैं इसके अलावा आपका जो heart rate है वहाँ बढ़ जाता है आपकी घबड़ा हाट बढ़ जाती है और आपके पूरे सरीर में tingling यानी चुबन यानी ring an AC sensation होता रहता है अगर यहाँ symptom है तो आपको एक बार जरूर अपने डॉक्टर से सला ले लेनी चाहिए अब साथियों आपको बताते हैं गिया बरे सिंड्रोम के कारण गिया बरे सिंड्रोम के कारण रीजन आज तक unknown है लेकिन medical studies में observation में देखा यह गया है कि अगर आपको digestive tract या respiratory tract आपका सास लेने की बिमारियां या आपके पेट की बिमारियां होती है उसका treatment होता है उसके बाद आम तोर पे मरीज को यहाँ syndrome हो जाता है जिसमें उसके पैड से वीकने साती है और extremities तक जाती है उसकी आखों में भी तकलीफ होने लगती है और वहाँ देखने में विजन में भी असाहस्ता मैसूस करने लगता है अब सातियों चलते हैं सफर पे आपको बताते हैं गिया बरे syndrome से निपटने की उसको ठीक करने की उसको कंट्रोल करने की दसकार कर होमियोपेथिक दवाएं लेकिन उससे पहले सातियों हम आपको बता देना चाहेंगे कि यहाँ आपकी जानकारी के लिए कारकरम है कोई भी दवा बिना कुसलची की सक से पूछे ना ले क्योंकि हर दवा के अपने symptoms होते हैं और हो सकता है वो आपको वो symptoms ना सूट करें जिस साधार पे हम दवा बता रहें इसलिए किसी कुसलची की सक से आप जरूर जानकारी लेके दवा करें यहाँ आपके जनकारी के लिए कारकरम है जिसमें कि आप कम से कम इत्ता समझ जाएंगे कि आपकी बिमारी का इलाज है सलते हैं साथियों आपको बताते हैं होमियोपेथी में गिया बरे सिंड्रोम की 10 कारगर होमियोपेथिक दवाए सबसे इंपार्टेंट डवा साथियों जो गिया बरे सिंड्रोम की होमियोपेथी में आती है नमबर एक दवा वहाँ है इगनीशिया इगनीशिया अमारा अगर आपको mental tendency थोड़ी सी जिद्धी टाइप है high type है मतलब अपनी एक superiority complex रहता है जो कि आप ही समझ सकते हैं अगर आपको रहता हो तो और आपकी extremity में weakness आ रही हो और आपके यह बिमारी डाइगनोज होई हो तो फिर इगनीशिया अमारा से अच्छी रवा नहीं हो सकती आप इगनीशिया अमारा 30 पावर में दो दो भून दिन में तीन बार कुछ वक्त दो कॉंटिन्यू कर सकते हैं आप देखेंगे कि आपकी extremity में ताकत आने लगी आपका जो चलने का तरीका है वो ठीक होने लगा और जो आप बहुत देर तक कोई चीज होल नहीं कर पाते है इस सिंड्रोम में आप चीजों को पकड़ने लगे और फोर्स लगाने लगे जो आपकी नर्व की weakness है वाख हतम हो गई पस पात वही ध्यान रखने वाली कि इसका सबसे एहम symptom है कि मरीज को थोड़ा superiority complex रहता है अपने आप में वो आपने को सबस्यादा सुपीरियर समझता ह डूसी दवासातियों होमियोपथी में उस एस्थिती में बनती है कि जब आपको गियाबरे सिंड्रोम हो और साथ में आपको severe constipation रहता हो अगर यह एस्तिती आप में रहती है कि आपको गियाबरेश सिंड्रोम है और आपको सिवियर कॉंस्टिपेशन रहता है जिसमें कि आप मोशन जाने को परिशान हो जाते हैं जाने की जरुवत कई दिन तक नहीं पड़ती तो आपको ठीक करने की होमियोपेथी में करने की निश्चित दवा है ऐलुमिना आप ऐलुमिना 30 दो दो मून दिन में तीन बार उस कंडिशन में ले सकते हैं जब आपको कॉंस्टिपेशन रहता हो लाज स्टूल का क्यूमिलेशन हो जाता हो और फिर आप कई दिन बाद उसको पास करने जाते हो इस्टूल पहले सक करने की निश्चित दवा ऐलुमिना है आप ऐलुमिना 30 दो दो पून कितमे तीन बार ले लें आपको लाप हो जाएगा फिर एक स्थिति आती है साथियों कि आपको गिया बरे सिंड्रोम है और उसमें इत्ती कमजोरी हो गई कि आप एक कब भी नहीं पकड़ सकते हैं मतलब करने की होमियोपैती में बहुत कारगर दवा फॉस्फोरस है आप फॉस्फोरस वाईयम की तीन खुराग पच-पच मिनिट के फासले पर वीकली ले सकते हैं आपको अराम मिलने की सिंड्रोम में पूरी संभाबना है उस इस्तिती में जब आपकी तकलीफें शाम को बढ़त है अपर एक थिस्ती आती है साथियों इसे सिंड्रोम में कि जब आपको को कि könnte बहुत ज़्यादा होती है अगर आपके कंपन ट्रेंबलिग बहुत जियादा हो रही हो आपको कुछ भी पकरते में हाथ बहुत काम पर रहे हो आपको सपास माते हो कि खिचाओ एठं ह होती हो शरीर में तो आपको ग्यान बरे सिंड्रोम को ठीक करने की होमियोपेथी में सब से कारगरदवा आर्सनिक एल्बम है आर्सनिक एल्बम का मरीज बहुत ही फास्टीडियस यानि तरीके से काम करने वाला होता है उसको थोड़ी थोड़ी देर पर प्यास लगती है और उसकी तकलिफे रात के बारा से दो बजे रात के मिड़नाइट के टाइम पर बढ़ती हैं और कभी-कभी वार डाइवेटिंग भी होता है तो अगर आप यहां सिंटम अपने में पा रहे हैं जिसमें कि आपको क्रैंप सा रहे हैं तो आपको ठीक करने की होमियोपेथी में निश्चित तोर पर दवा आसनिक अल्बम है फिर साथी अबड़ा आजीब गरीब सिंटम आता है कुछ लोगों में गवानबरे सिंड्रोम में कि उनके एक हाथ वहां तकलीफ में हो तो उसको आराम देने की बहुत अच्छी रवा कोक्यूलस इंडिकस है आप कोक्यूलस 30 दो दो बून दिन में तीन बार सुबा दुपैर शाम मरीज को दे दें तो आप देखेंगे कि उनको रात में सोने के बाद बढ़ने वाला दर्द ठीक हो गया और वहां रात महसूस करने लगे कोकूलस के मरीज को चकर भी बहुत आते हैं और वह गारी टेंपो ट्राम एरोपलेन ट्रेन इनमें नहीं बैट पाता है उसको से नौजिया होने लगता है वामिटिंग होने लगती है तो अगर यहां सिंटम आप में है तो ग्वान बरे सिंड् को हो सकती है कि उनके केवल लोर लिप्स पैरलाइज होते हैं शरीर का निशला हिस्सा ही केवल पैरलाइज होता है तो अगर यहां इस्तिती आप में है तो आपका ग्वान बरे सिंड्रोम को ठीक करने की सबसे कारगर दभा रस्टॉक्स है आप रस्टॉक्स वर्यम पावर म यानि एक हजार पावर में दो दो बून दिन में तीन बार थोड़े लंबे वक्त के लिए ले सकते हैं आप देखेंगे कि आपका पैरलिसिस भी ठीक होने लगा आपकी जो इक्जर्शिन के बाद वीकने साती है वहां भी ठीक होने लगी आपको जो वन साइड़ेट लावर चलने के कबिल बना सकी फिर साथियो की स्थिती आती है किसी को के रात में जर्किंग होने लगती जब वो सोते हैं तो टुचिंग होने लगती है, अचानक एक हद पर घूमने लगते हैं, एठन होने लगती है, वो एकदम से मुवमेंट सोने लगते हैं, तो अगर यहाँ आपके डायर सिचुएशन आपके सामने हो, तो इसको ठीक करने की भी हुमियोपैथी में दवा है, औ और दवा का नाम है जिनकम मेट 30, जी हां, जिनकम मिटालिकम 30 दो दो बून आप दिन में तीन बार उस कंडिशन में ले सकते हैं, कि जब आपको गवाइन बरे सिंड्रोम हो, रात में आपके जर्किंग होती हो, आपको शौक सैसे महसूस होते हों, और आप परिशान हो जात लगेगा, फिर एक स्थिती आती है सातियों जिसमें कि किसी को गवाइन बरे सिंड्रोम हो सकता है, और उसको रात में पेशाब निकल जाती हो, पेशाब वो पलंग पे कर देता हो, रोज उसको डाइपर लगाना पड़ता हो, बागना पड़ता हो, तो अगर वहां स्थिती यार यह कि रात में इन्वालेंटी यूरिनेशन हो रहा है और उनको गवाइन बरे सिंड्रोम है, तो उसको ठीक करने की होमियोपेथी में बहुत कारगर दवा कौस्टिकम है, आप कौस्टिकम हिनिमनाई 30 पावर में दो दो बो दिन में तीन बार मरीज को दे दें, आप द बहुत तेज रैपिडली आपका लोर स्टिमिटी से वीकिनेस बढ़ी और पूरे शरीर में आ गई, तो अगर बहुत रैपिड रूप से आपके शरीर में इस तरह की वीकिनेस आती है, तो इसको ठीक करने की और जेनरली भी गवाइन बरे सिंड्रोम को ठीक करने की अगर आपको गवाइन बरे सिंड्रोम है और आपके सिंड्रोम बहुत रैपिडली एसेंडिंग टाइप ऊपर की तरफ प्रॉक्रेस हुए हैं प्रॉट टू अपर इक्स्ट्रिमिटी तो आप को नियम वनियम की तीन खुराक पच-पच मिनिट के फासले पर वीकिली ले ल पिर साथियों एक स्थिदिए आती है गवाइन बरे सिंड्रोम में कि जब आपके बहुत वीख हो जाते हैं तो अगर गवाइन बरे सिंड्रोम का पेशेंट है और वहां बहुत वीख हो गया है तो उसको ठीक करने की होमियो पैथी में बहुत कारगर दवा और नर्वस में जान फूखने की बहुत कारगर दवा प्लंबम मिटालिकम है आप प्लंबम मेट 30 दो दो बून दिन में तीन बार उस मरीश को दे सकते हैं जिसको की बहुत वीकने सा गई हो और उसको एमिसियेशन यानि कि उसका वेट लॉस हुआ हो और उसको कॉंस्टिपेशन रहता हो तो यहां दवा प्लंबम मेट 30 आपको इन तीनों सिम्टम से ठीक करके गौयन बरे सिंड्रोम से ठीक करके आपको स्वस्थ जीवन जीने में मदद करेगी फिर साथियों एक कंडिशन आती है गौयन बरे सिंड्रोम में कि आपकी रीड की हड़ी में बैक में चलन होने लगी और अगर आपके जो बाडी में चुभन हो रही है गौयन बरे सिंड्रोम में उसमें चुभन के साथ आपको चुभन के साथ आपको उसमें जलन भी होने लगे स्पाइन में जहां से सारी नर्स पास होती क्योंकि यह सिंड्रोम में आपकी नर्स पे ही आपका इम्यून सिस्टम आटेक करता है तो अगर वहाँ इस्तिती हो तो उसको ठीक करने की होमियोपैथी में बहुत कारगर दबा एसिट पिक रेट अब है आप एसिट पिक 30 दो दो बूर दिन में तीन बार ले लें आप देखेंगे कि आपका स्पाइन की जो जलन हो रही है रिड़ की एटी में जो होने लगा एक साथि और इस स्थिती आपके सामने आ सकती है कि जब आपको इस सारी बताई दबाओं से फाइदा ना हो रहा हो पर आपको सारी दबा के फासले पर वीगली उस कंडिशन में ले सकते हैं जब आपको कोई दबा काम ना कर रही हो आपको नींद ना आती और आप diabetes, cancer और syphilis की तरफ inclined हो यानि परिवार भी किसी को यहाँ बिमारियां रही हो उस condition में आपको carcinocene दिक्कत से निकालेगी यह साथ यहों कोई दवाएं थी ग्वायन बरे सिंड्रोम के यहाँ आपको ठीक करने में मदद करेंगी और इस वीडियो से हमारा प्रियास्ता मैं आपसे फिर रिक्वेस्ट करूँगा कि यहाँ वीडियो आपकी जानकारी के लिए था कोई भी दवाएं बिना कुसल्च की सक्से पूछे ना ले क्योंकि ग्वायन बरे सिंड्रोम एक medical emergency भी होती है यह साथियों कोई दवाएं थी ग्वायन बरे सिंड्रोम के विशह में साथियों एक बार फिर हम आपको बता दे यह दवाएं आपकी जानकारी के लिए है कोई भी दवा बिना कुसल्च की सक्से पूछे ना ले क्योंकि ग्वायन बरे सिंड्रोम में एक medical emergency होती है अगर साथियों आपके मन में कोई सवाल हो कोई question हो तो आप YouTube notification panel में अपना सवाल लिख सकते है या फिर हमारे WhatsApp नंबर 94157863309415786380 पर आप अपनी query को WhatsApp कर सकते हैं हमें आपके सवाल का संतोष जवाब देने में बड़ी खुशी होगी अगर आपको यह वीडियो हमारा पसंद आया हो साथियों तो वीडियो को लाइक करिएगा अपने चैनल को शेयर करिएगा और बेल notification बटन दबा के सबसे पहले सबसे नया वीडियो पाते रहिएगा आपका हमारे साथ इतनी देर रहने के लिए साथ देने के लिए सुनने के लिए आपका आभार सादुवाद धन्यवाद करेंगो अपका हमारे सादुवाद कर दो कर दो कर दो दो कर दो कर दो कर दो